इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 31 अगस्त तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current affairs funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current affairs funda ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स से संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Who has been crowned Liva Miss Diva Universe 2022? Liva Miss Diva Universe 2022 कौन बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन ए है दिविता राय। आपको जानना चाहिए दिविता रॉय ये कर्नाटक से हैं, आर्किटेक्ट हैं और मॉडल भी हैं। ये लीवा मिस डीवा यूनिवर्स 2022 बनी हैं और अब ये मिस यूनिवर्स 2022 में भारत को रिप्रेजेंट करने वाली हैं। आपको जानना चाहिए मिस यूनिवर्स 2021 हरनाज संधू, इन्होंने ही दिविता राय को ये जो मिस डीवा 2022 है ये ताज पहनाया है। प्रज्ञा अय्यागरी, इन्हें Liva Miss Diva super national 2022 चुना गया है, और जबकि ओजस्वी शर्मा इनको लीवा मिस पॉपुलर चॉइस 2022 चुना गया। Who won Belgian Grand Prix 2022? Belgium Grand Prix 2022 किसने जीता है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है मैक्स वर्स्टेपन। तो मैक्स वर्स्टेपन ने बेल्जियन ग्रां प्री 2022 जीता है। आप सभी को जानना चाहिए कि Max Verstappen Belgium Dutch racing driver हैं जो कि रेड बुल के लिए रेसिंग करते हैं। अगर हम 2022 में इनके सफ़र की बात करें तो कौन-कौन सी ग्रां प्री उन्होंने जीती? Hungarian Grand Prix, French Grand Prix, Canadian Grand Prix, Azerbaijan Grand Prix, Spanish, Miami, Emilia Romagna और सऊदी अरेबियन ग्रां प्री उन्होंने इस बार 2022 में जीती हैं। President of India Draupadi Murmu will confer national awards to how many selected teachers on 5th September 2022 at Vigyan Bhavan in New Delhi. Bharat की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू 5 सितंबर 2022 को नई दिल्ली के विज्ञान भवन में कितने चयनित शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान करेंगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 46, 46।
तो आपको जानना चाहिए 5 सितंबर 2022 को विज्ञान भवन न्यू दिल्ली में जो हमारी प्रेसिडेंट हैं द्रौपदी मुर्मू, ये 46 सिलेक्टेड अवार्डीज़ को नेशनल अवार्ड्स टू टीचर्स 2022 देंगी। यानी ये जो टीचर्स, बेस्ट टीचर्स के लिए जो अवार्ड्स दिए जाते हैं ये 5 सितंबर को दिए जाएंगे। तो देखिए जो department of school education and literacy है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत आता है, ये हर साल 5 सितंबर को एक नेशनल लेवल फंक्शन ऑर्गेनाइज करता है जिसके तहत जो बेस्ट टीचर्स हैं पूरी कंट्रीज़ में उनको नेशनल अवार्ड्स दिए जाते हैं। Who has been appointed as the SEBI's whole time member? SEBI के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है अनंत नारायण गोपाल कृष्णन। देखिए जो securities and exchange board of India यानी कि सेबी, इसमें जल्द ही fourth whole time member join करने वाले हैं सेबी को, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अनंत नारायण गोपाल कृष्णन की अपॉइंटमेंट को क्लियर कर दिया है कि आप सेबी के फोर्थ होल टाइम मेंबर बन सकते हैं। आपको बता दें जो अनंत नारायण हैं ये S P Jain institute of management and research में एसोसिएट प्रोफेसर हैं। और इनके अलावा अब जब ये ज्वाइन कर लेंगे, इनके अलावा और सेबी में कौन-कौन होल टाइम मेंबर्स हैं? एस के मोहंती, अश्वनी भाटिया और अनंत बरुआ। बात करेंगे अगर हम सेबी की तो आपको जानना चाहिए securities and exchange board of India यानी कि सेबी, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा एक रेजोल्यूशन के थ्रू इसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया था as a non statutory body. कब? अप्रैल ट्वेल्थ 1988 को। तो क्योंकि एक रेजोल्यूशन के तहत उस वक्त इसको जो है इस्टेब्लिश किया गया था, इसलिए ये एक नॉन स्टैट्यूटरी बॉडी था। उसके बाद फिर एक्ट के रूप में इसको securities and exchange board of India act 1992 के तहत इसको स्टैट्यूटरी बॉडी के रूप में इस्टेब्लिश किया गया 1992 में। और अगर ये कॉन्स्टिट्यूशन में दिया होता, कॉन्स्टिट्यूशन के तहत इसका निर्माण किया होता तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी होता। बाकी आप जानते हैं इसकी जो हेडक्वार्टर्स है ये मुंबई में है। Minister of State for External Affairs and Education Rajkumar Ranjan Singh handed over a cheque of what amount for the BIMSTEC Secretariat's operational budget. विदेश और शिक्षा राज्य मंत्री राजकुमार रंजन सिंह ने बिम्स्टेक सचिवालय के परिचालन बजट के लिए कितनी राशि का चेक सौंपा है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है 1 मिलियन यूएस डॉलर। जानेंगे इसके बारे में। देखिए minister of state for external affairs and education Rajkumar Ranjan Singh, इन्होंने बिम्स्टेक सेक्रेटेरिएट का जो ऑपरेशनल बजट है उसके लिए 1 मिलियन यूएस डॉलर का एक चेक हैंड ओवर किया है।
आपको जानना चाहिए यहाँ पर बिम्स्टेक के बारे में। बिम्स्टेक का मतलब क्या होता है? Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसके मेंबर स्टेट्स की अगर हम बात करें तो सात मेंबर हैं, Bangladesh, Bhutan, India, Myanmar, Nepal, Sri Lanka and Thailand. इसका जो परमानेंट सेक्रेटेरिएट है ये ढाका बांग्लादेश में है। इसकी स्थापना 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे में हुई थी, 1997 में। एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, चाहे बैंक का हो, एसएससी का हो, कोई भी एग्जाम हो स्टेट का, कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बिम्स्टेक की स्थापना किस वर्ष हुई थी। आंसर होगा 1997, लिख लीजिएगा इसको। सेक्रेटरी जनरल इसके हैं भूटान के तेंजिंग लेकफेल। बाकी आपको ये जानना चाहिए कि जो बिम्स्टेक की फिफ्थ समिट इस बार हुई ये श्रीलंका द्वारा होस्ट की गई वर्चुअली मार्च 30 2022 को, और श्रीलंका जो है इस वक्त इसकी करंट चेयर है, यानी कि अध्यक्षता जो है श्रीलंका के पास है। The National Minorities Development and Finance Corporation यानी कि NMDFC has signed an agreement with which bank for the development of financial accounting software and mobile application. राष्ट्रीय अल्पसंख्यक विकास और वित्त निगम ने वित्तीय लेखांकन सॉफ्टवेयर और मोबाइल एप्लीकेशन के विकास के लिए किस बैंक के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है आईसीआईसीआई बैंक। तो देखिए यहाँ पर National Minorities Development and Finance Corporation यानी कि एनएमडीएफसी, इसने आईसीआईसीआई बैंक के साथ एक एमओयू या फिर एग्रीमेंट साइन किया है। किस लिए? एनएमडीएफसी और जो स्टेट चैनलाइजिंग एजेंसीज हैं उनके लिए एक फाइनेंसिंग अकाउंट सॉफ्टवेयर डेवलप करने के लिए। तो देखिए कई इसमें कहा गया है कि जो लोन एप्लीकेशंस आती हैं उनको प्रोसेस करने के लिए एक सॉफ्टवेयर होना चाहिए, और जो रिपेमेंट्स की जो अकाउंटिंग होती है, है ना, तो उसके लिए एक सॉफ्टवेयर चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पर ये एमओयू साइन किया गया है। बाकी आपको जानना चाहिए आईसीआईसीआई बैंक के बारे में। MD and CEO Sandeep Bakshi हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका। Which airline has become the first airline in India to use the revolutionary AI powered CAE RISE training system? कौन सी एयरलाइन AI संचालित CAE राइस प्रशिक्षण प्रणाली का उपयोग करने वाली भारत की पहली एयरलाइन बन गई है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी है एयर एशिया। तो एयर एशिया इंडिया ने और CAE कनाडा इन्होंने अनाउंस किया है एक कोलेबोरेशन जिसके तहत जो एयर एशिया एयरलाइन है इसका जो सिमुलेटर ट्रेनिंग प्रोग्राम है उसको CAE राइस ट्रेनिंग सिस्टम के साथ इंटीग्रेट किया जाएगा। आपको जानना चाहिए एयर एशिया इंडिया ये फर्स्ट एयरलाइन बन गई है इंडिया में जिसने CAE राइस ये जो ट्रेनिंग सिस्टम है इसके साथ अपना ट्रेनिंग प्रोग्राम इंटीग्रेट किया है।
तो आपको जानना चाहिए जो ये सी ए राइस है तो ये हाई क्वालिटी ट्रेनिंग, अ, डिलीवर करता है, साथ ही रियल टाइम डेटा बताता है ट्रेनिंग सेशंस का, जो पायलट्स हैं तो उनकी कितनी टेक्निकल कॉम्पिटेंसीज हैं और उनकी परफॉर्मेंस कैसी है, इसके, इसके, इस, इस, इससे संबंधित जितना भी रियल टाइम डेटा है वो ये सिस्टम बताता है, C A rice training system. बाकी आपको जानना चाहिए एयर एशिया इंडिया के बारे में। तो एयर एशिया इंडिया का हेडक्वार्टर्स बेंगलुरु में है। ये एक जॉइंट वेंचर है between Tata Sons private limited और Air Asia Aviation Group Limited Malaysia के बीच में। सुनील भास्कर इसके सीईओ हैं। आपको बता दें एयर एशिया ये फर्स्ट फॉरेन एयरलाइन है जिसने अपनी सब्सिडरी इंडिया में सेटअप की हुई है। तो वैसे ही जो इसका हेडक्वार्टर्स है ये तो एयर एशिया इंडिया लिखा है ना, जो एयर एशिया है ये वैसे मलेशियन, मलेशिया में इसकी जो है हेडक्वार्टर्स है, मलेशियन एयरलाइन है। Who has become the first Indian and the second player overall in international cricket history to have played 100 matches each in all three formats of the game? कौन अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट इतिहास में खेल के तीनों प्रारूपों में 100 मैच खेलने वाले पहले भारतीय और ओवरऑल दूसरे खिलाड़ी बन गए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है विराट कोहली। तो आपको जानना चाहिए एशिया कप 2022 में पाकिस्तान के खिलाफ जब भारतीय टीम उतरी तो विराट कोहली ने एक रिकॉर्ड यहाँ पर स्थापित किया। ये फर्स्ट इंडियन बन गए हैं और ओवरऑल ये सेकंड प्लेयर बन गए हैं इंटरनेशनल क्रिकेट के इतिहास में जिन्होंने तीनों ही प्रारूपों में, चाहे वो टी ट्वेंटी हो, चाहे वो वनडे इंटरनेशनल हो या फिर टेस्ट मैच हो, कम से कम 100 मैच तो खेले ही हैं तीनों में अलग-अलग। तो देखिए 100 टी ट्वेंटीज़ इन्होंने खेले हैं, 102 टेस्ट खेले हैं, 262 वनडे इंटरनेशनल इन्होंने खेले हैं जब से इन्होंने अपना डेब्यू किया अगस्त 2008 में, तब से। अच्छा, तो हमने अभी यहाँ पर देखा कि सेकंड प्लेयर ओवरऑल बने हैं इंटरनेशनल क्रिकेट हिस्ट्री में, तो इनसे पहले कोई ना कोई होगा, तो वे कौन है? ये है न्यूजीलैंड के फॉर्मर प्लेयर रॉस टेलर, जिन्होंने कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से इसी साल अप्रैल में संन्यास लेने की घोषणा की। तो ये पहले व्यक्ति ऐसे थे जिन्होंने तीनों ही प्रारूपों में कम से कम 100 मैचेस खेले हैं। Airports Authority of India and which country signed a memorandum of understanding at the corporate headquarters of AAI in New Delhi? भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण और किस देश ने नई दिल्ली में AAI के कॉर्पोरेट मुख्यालय में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है स्वीडन। तो आपको जानना चाहिए एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया और LFV Air Navigation Services of Sweden, इन्होंने एक एमओयू साइन किया है जिसके तहत दोनों ही कंट्रीज़ के बीच में जो एविएशन एक्सपर्टीज़ है और टेक्नोलॉजी है इसके आदान प्रदान को लेकर ये एमओयू साइन किया गया है। आपको जानना चाहिए एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन संजीव कुमार हैं।
The Silk Mark Expo was inaugurated by the Union Minister of State for Textile Darshana Jardosh in which city? केंद्रीय कपड़ा राज्य मंत्री दर्शन जरदोश ने सिल्क मार्क एक्सपो का उद्घाटन किस शहर में किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन डी है न्यू दिल्ली। तो देखिए आपको ये जानना चाहिए कि न्यू दिल्ली में Union Minister of State for Textiles Darshana Jardosh इन्होंने सिल्क मार्क एक्सपो को जो है इनोग्रेट किया है। किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है? Silk mark organisation of India के द्वारा। Lok Sabha speaker Om Birla will will unveil statues of Swami Vivekananda and agriculturist Pandurang Khankhoje in which country? Lok Sabha अध्यक्ष ओम बिरला किस देश में स्वामी विवेकानंद और कृषिविद पांडुरंग खानखोजे की प्रतिमाओं का अनावरण करेंगे? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर यहाँ ऑप्शन ए है मैक्सिको। तो देखिए आपको जानना चाहिए लोकसभा के स्पीकर हैं जो हमारे ओम बिरला, ये कनाडा के दौरे पर हैं क्योंकि कनाडा में सिक्सटी फिफ्थ कॉमनवेल्थ पार्लियामेंट्री कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई है। तो साथ ही आपको बता दें कनाडा के साथ साथ ये मैक्सिको भी ट्रैवल करने वाले हैं और मैक्सिको में ये दो स्टैचूज़ का अनावरण करेंगे, एक तो स्वामी विवेकानंद और दूसरा है एग्रीकल्चरिस्ट पांडुरंग खानखोजे का। आपको जानना चाहिए पांडुरंग जी के बारे में, इनका जन्म वर्धा महाराष्ट्र में हुआ था और ये one of the founding members रहे हैं गदर पार्टी के और कई सारे मैक्सिकन वर्कर्स से भी ये मिले अपने समय पर और भारत की इंडिपेंडेंस से संबंधित भारत की इंडिपेंडेंस से संबंधित कई तरह के आइडियाज़ भी इन्होंने वहाँ पर मैक्सिकन वर्कर्स के साथ शेयर किए। तो इन्हीं के सम्मान में मैक्सिको में इनका एक स्टैचू का अनावरण किया जाएगा। India finished at which position in the fifteenth International Olympiad on Astronomy and Astrophysics held in Georgia? Georgia में आयोजित खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी पर पंद्रहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में भारत किस स्थान पर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है थर्ड। तो आपको जानना चाहिए fifteenth International Olympiad on Astronomy and Astrophysics ये कुताइसी जॉर्जिया में हुआ है और भारत इसमें तीसरी पोजीशन पर रहा है। भारत ने पांच मेडल ओवर ओवरऑल जीते हैं, तीन गोल्ड हैं, दो सिल्वर हैं और भारत तीसरी पोजीशन पर रहा सिंगापुर के साथ, सिंगापुर भी तीसरी पोजीशन पर आए। पहले नंबर पर यहाँ ईरान रहा जिसने पाँच गोल्ड जीते और फिर रहा गेस्ट टीम जिसने चार गोल्ड जीते हैं। तो भारत की ओर से राघव, मोहम्मद साहिल, मेहुल इन्होंने गोल्ड मेडल जीते, जबकि सिल्वर मेडलिस्ट रहे मलय केदिया और अथर्व नीलेश महाजन।
Which state will extend a 2% sports quota in jobs in all departments? कौन सी राज्य सरकार सभी विभागों में नौकरियों में खिलाड़ियों के लिए 2% स्पोर्ट्स कोटा का विस्तार करेगी? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन ए है कर्नाटक। आपको जानना चाहिए कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई, इन्होंने कहा है कि कर्नाटक सरकार जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उनमें 2% का स्पोर्ट्स पर्सन कोटा जो है एक्सटेंड करेगी। आपको बता दें अब तक केवल पुलिस और फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में ही 2% का कोटा स्पोर्ट्स पर्सन के लिए जो है दिया जाता है। साथ ही ये भी बताया इन्होंने कि कर्नाटक ने बास्केटबॉल को अपना स्टेट स्पोर्ट एडॉप्ट किया है। कर्नाटक के बारे में आपको जानना चाहिए कि गवर्नर थावरचंद गहलोत हैं, कैपिटल बेंगलुरु है। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर की बात तो हमने कर ली है, बसवराज बोम्मई हैं, आप सभी जानते हैं। Which edition of the International Film Festival of Shimla has begun at Gaiety Theatre in Shimla, Himachal Pradesh? Shimla के अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का कौन सा संस्करण हिमाचल प्रदेश के शिमला में गायटी थिएटर में शुरू हुआ? सही आंसर ऑप्शन बी है एट्थ। तो आपको जानना चाहिए 3 दिन का international film festival of Shimla, इसका एट्थ एडिशन शिमला हिमाचल प्रदेश में शुरू हो गया है और यहाँ पर 17 कंट्रीज़ की फिल्म्स दिखाई जाएंगी। Indian Navy gets first made in India ammunition for which gun? भारतीय नौसेना को किस बंदूक के लिए भारतीय भारत निर्मित गोला बारूद मिला है, यानी कि एम्यूनिशन मिला है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है ए के सिक्स थ्री जीरो। तो देखिए इंडियन नेवी ने यहाँ पर जो है first ever completely made in India, यानी कि पूरी तरह से भारत में बना हुआ थर्टी एम एम एम्यूनिशन प्राप्त किया है। किसके लिए? ये ए के सिक्स थर्टी गन्स में यूज़ किया जाएगा। अच्छा, ये क्वेश्चन इस तरह से ही बन सकता था, आपको ये ऑप्शन दे देते कि किसको मिला है, Indian Navy, Indian Air Force, Indian Army या फिर जो कोस्ट गार्ड है उनको। तो इस तरह से भी क्वेश्चन बन जाता है। ये आप जरूर याद रखा करें कि कौन सा किसको दिया गया है। कई कभी बार कई बार क्या होता है ना, जैसे एयरक्राफ्ट दिया गया तो नेवी को भी दिए जाते हैं एयरक्राफ्ट, तो अगर हमने नहीं पढ़ा है तो ऑप्शन में हम उसको एयरफोर्स टिक कर देते हैं। साथ ही आपको जानना चाहिए Economic एक्सप्लोजिव लिमिटेड के जो सी एम डी हैं सत्यनारायण नुवाल, इन्होंने ये हैंड ओवर किया है वाइस एडमिरल सतीश कुमार नामदेव गौरमरे को। India and which country have decided to set up task force to prepare 5 year road map for defence cooperation? Bharat और किस देश ने रक्षा सहयोग के लिए 5 साल का रोड मैप तैयार करने के लिए टास्क फोर्स गठित करने का निर्णय लिया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है तंजानिया।
तो आपको जाना चाहिए भारत और तंजानिया ने डिसाइड किया है कि हम पाँच साल का एक रोड मैप प्रिपेयर करेंगे ताकि हम दोनों देशों के बीच में डिफेंस कोऑपरेशन बढ़ सके। तो इसके लिए एक टास्क फोर्स जो है सेटअप किया जाएगा। तो ये डिसीजन कब लिया गया? डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह अपने काउंटर पार्ट यानी कि तंजानिया के जो विदेश जो डिफेंस मिनिस्टर हैं स्टरगोमेना लॉरेंस टैक्स, इनसे मिले। तो इसी दौरान ये एमओयू साइन किया गया। बाकी आपको जानना चाहिए तंजानिया के बारे में, कैपिटल डोडोमा है, कई बार पूछी जाती है और करेंसी है तंजानियन शिलिंग। प्रधानमंत्री Jan Dhan Yojana that has completed eight years of success was launched on which date? प्रधानमंत्री जन धन योजना जिसने सफलता के आठ साल पूरे कर लिए हैं, किस तारीख को शुरू की गई थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है ट्वेंटी एट्थ अगस्त 2022। देखिए, जब से 2014 से, जब से मोदी गवर्नमेंट सेंटर में आई है, तब से जो सबसे फेमस स्कीम है, जो सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम है, वो यही है प्रधानमंत्री जनधन योजना। अब तक भी इसके क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये जो मैं आपको पूरा डेटा देने वाला हूँ ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। पीआईबी में रिसेंटली बिल्कुल पब्लिश किया गया है। अब जो क्वेश्चन फ्रेम करेगा आपके एग्जाम में तो वो भी देखेगा ही कि गवर्नमेंट ने ये डेटा दिया है तो यहीं से कोई क्वेश्चन उठा लिया जाए, इसलिए आप ध्यान से देखिएगा हर एक डेटा को। देखिए, प्रधानमंत्री जनधन योजना जो कि प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी द्वारा इंडिपेंडेंस डे को पंद्रह अगस्त 2014 को अनाउंस की गई थी, इसे लॉन्च किया गया 28 अगस्त को। तो अब इसने जो है अपने आठ साल पूरे कर लिए हैं। तो प्रधानमंत्री जनधन योजना आप सभी जानते हैं, फाइनेंशियल इंक्लूजन इसका मकसद है, जैसे फाइनेंशियल सर्विसेज जैसे Banking हो गया, सेविंग्स एंड डिपॉजिट अकाउंट्स हो गया, रेमिटेंस हो गया, क्रेडिट, इंश्योरेंस, पेंशन हो गया, तो ये सभी सुविधाएँ प्रोवाइड कराना आम आदमी को। अब ये जो स्कीम लॉन्च की गई थी ये छः पिलर्स पर बेस्ड रही। एक तो universal access to banking services, दूसरा ये कि basic savings accounts, basic savings bank account with overdraft facility of rupees ten thousand to every eligible adult. तो ओवरड्राफ्ट फैसिलिटीज़ में कितनी दी गई? दस हज़ार रुपये की। ये आपके Banking एग्जाम में पूछा गया था। Financial literacy programme promoting savings, use of ATMs, getting ready for credit, availing insurance and pensions, using basic mobile phones for banking. चौथा जो पिलर है यह है creation of credit guarantee fund to provide banks some guarantee against defaults. पांचवा रहा insurance, accident cover up to rupees one lakh and life cover of rupees thirty thousand on account open between fifteen August 2014 to thirty first January 2015। तो ये तो 2014-2015 के बीच की बात है ये वाली कि एक्सीडेंट कवर दिया गया एक लाख का और लाइफ कवर दिया गया तीस हज़ार रुपये का। सिक्स्थ पिलर है pension scheme for unorganised sector. तो ये छह पिलर पर ये बेस्ड है। आगे बात करें, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको एक्सटेंड कर दिया था अट्ठाईस आठ दो हज़ार अट्ठारह के बाद कुछ मॉडिफिकेशंस के साथ। मॉडिफिकेशंस क्या गई, जो पहले फोकस था Every हाउस होल्ड उसको अब कर दिया गया Every अनबैंक्ड अडल्ट।
साथ ही रुपे कार्ड इंश्योरेंस, ये जो फ्री एक्सीडेंटल इंश्योरेंस कवर है रुपे कार्ड्स को, इसको एक लाख रुपए से बढ़ाकर दो लाख कर दिया गया, जिनके भी अकाउंट्स अट्ठाईस आठ दो हज़ार अट्ठारह के बाद खुले हैं उनके। साथ ही ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी को भी यहाँ पर इन्हेंस किया गया। पहले ओवरड्राफ्ट जो फैसिलिटी वो फैसिलिटी थी वो पाँच हज़ार की थी, इसको दस हज़ार कर दिया गया। और अगर कि बिना किसी कंडीशन के ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी चाहिए तो उसके लिए दो हज़ार रुपये तक की ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी दी जाती है। दस हज़ार तक की कब दी जाती है, इसमें मेन एक प्रोविज़न ये रहता है कि जो अकाउंट है वो कम से कम छः महीने पुराना होना चाहिए, मतलब छः महीने हो गए हों अकाउंट खुले हुए तब आपको दस हज़ार रुपये तक की ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी मिल सकती है। साथ ही जो अपर एज लिमिट है ओवरड्राफ्ट फैसिलिटी की, उसको भी साठ साल से बढ़ाकर पैंसठ साल कर दिया गया। कुछ अचीवमेंट्स देखेंगे दस अगस्त 2022 तक क्या क्या आंकड़े हैं। तो देखिए दस अगस्त 2022 तक जो टोटल प्रधानमंत्री जनधन योजना अकाउंट्स हैं ये 46.25 करोड़ हैं, जिनमें कि लगभग छप्पन प्रतिशत जो जनधन अकाउंट होल्डर्स हैं ये वीमेन हैं और लगभग सड़सठ प्रतिशत जनधन अकाउंट्स ये rural and semi urban areas में खुले हुए हैं। साथ ही जो ये अकाउंट हैं पीएम जनधन जो अकाउंट्स हैं, इनमें अगर आप इनकी रफ्तार देखें तो लगभग तीन गुना ये बढ़ी है। मार्च 2015 में यहाँ चौदह दशमलव सात दो करोड़ करोड़ थे, वहीं पर ये आपके 10 अगस्त 2022 तक छियालीस दशमलव दो पाँच करोड़ हो गए हैं जो अकाउंट है पीएम जनधन अकाउंट है। साथ ही इसमें ये बताया गया कि आरबीआई गाइडलाइन के तहत जो ये जनधन अकाउंट है इनको इनऑपरेटिव माना जाएगा यदि किसी भी तरह की ट्रांजैक्शन आपके अकाउंट में नहीं हो रही है दो साल से ज़्यादा तक। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 46.25 करोड़ जो जनधन अकाउंट हैं इनमें से 37.57 करोड़ अकाउंट्स जो हैं ऑपरेटिव हैं, यानी कि 81.2% अकाउंट्स ऑपरेटिव हैं, यानी कि चल रहे हैं, चालू हैं। केवल 8.2% जो जनधन अकाउंट्स हैं इनमें जीरो बैलेंस अकाउंट है, जीरो बैलेंस अकाउंट्स हैं ये केवल, ठीक है। और जो टोटल डिपॉजिट बैलेंस है, जो जनधन अकाउंट्स में टोटल डिपॉजिट अब तक जमा हुआ है ये one lakh seventy three thousand nine hundred fifty four crore rupees का। साथ ही एवरेज डिपॉजिट पर अकाउंट ये three thousand seven hundred sixty one rupees का है। टोटल रुपए कार्ड्स जो इशू किए गए हैं अब तक ये thirty one point nine four crore हैं। जनधन दर्शक ऐप भी लॉन्च की गई ताकि जो सिटीजन है वो अपने आसपास कोई bank branch, ATM, bank Mitra, post office locate करना चाहते हैं तो इस ऐप के सहारे कर सकते हैं। साथ ही ये भी बताया गया कि 5.4 करोड़ जो जनधन अकाउंट होल्डर्स हैं इन्होंने डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र स्कीम का फ़ायदा लिया है।
प्रीवियस Assignment Questions के आंसर देखेंगे। Qutb Shahi tombs are located in which city? Answer is Hyderabad, Telangana. Which has become the fastest aging country in European Union? Portugal. Researchers from which country have developed the world's most durable hydrogen fuel gas? Hong Kong University of Science and Technology. What is the name given to any football match between Spanish football clubs Real Madrid and Barcelona? Answer is El Clasico. Which state's tribal dominated Mandla region has become the first fully functionally literate district in the country? Madhya Pradesh. Which ministry signed an MOU with Ministry of Ayush for digitalization of Ayush sector under the Ayush Grid project for a period of 3 years? Answer is Ministry of Electronics and Information Technology. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। आज के Assignment Questions देखेंगे। Who is the author of the book titled Calcutta Chromosome? When did Indian Post introduce the 6-digit postal index number? The UN accepted India's proposal to observe 2023 as the International Year of what? In August, University Grant Commission has declared how many universities as fake? On which day are government sports awards like Arjuna Award and the Khel Ratna Award presented? तो किस दिन दिए जाते हैं ये आपको बताना है। अर्जुन अवार्ड हो गए, खेल रत्न अवार्ड हो गए, ये सब। Which sports organization has lifted the ban imposed on the All India Football Federation after the Supreme Court terminated the mandate of the Committee of Administrators? तो इन छह क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही Current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट Quizes हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फैलो के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.